हलो मेरा नाम नौक्टर दीपकेड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्सरोग संमोहन तथा व्यसनमुति उतग्य हूं हमारा हॉस्पिटल महाराष्ट में है अकोला में जान मनोरुगनों को और व्यसनी लोगों को रिस्तारों के साथ भरती करते हैं और उनका इलाश करते हैं मेरे पास में काफी लोग काउंसिलिंग के लिए आते हैं काफी कपल्स आते हैं पती-पत्नी और वो आपस में जमता नहीं करके आते रहते हैं हाला कि पिछले कहीं हजार वरसों से शादिया हो रही है मतलब हुमन बींग जब से पैदा हुआ तब से लोग अपोजिट से उसके साथ साथ में रह रहे हैं शादि का इन्सिटूट है शादी की संस्ता जो है मैरेज इंसिटूशन यह पताने 10,000 साल से चालू है और शादी में साथ साथ रहते हैं शादी करने का उद्देश रहता है, को एक दूसुरे को support करो, एक दूसरे की जो need है, वो planning करो, फिर फाने की need हो, sex की need हो, वो planning करो, ओर procreate करो, नया generation पैदा करो, लोगर रहता है कि शादी के पहले, रिस्ता अक्छा अच्छा लगने लगता है, specially जब Love Affair होता है लो marriage होता है तो शादी के पहले या शादी के बात में सालवर तक जो वेक्ती रहता है वो वेक्ती मतलब वो पत्नी और वो पती शादी के एक साल बात में वैसे रहते नहीं है अब शादी इतने रहना होती दिन रहो और बात में फिर अलग हो जाओ इत्मा हमारे देश में आया नहीं है बड़े-बड़े शेहरों में मुंबई डेली बेंगलोर कलकता यहां हो सकता है अगर बाकी ज़रे इतना नहीं बाकी देगा तो लोग शादी करके रहते हैं होता जाए कि शादी के एक साल बाथ तक मतलब शादी के एक साल तक रिष्टा अच्छा रहता है और बात में तुरंटी कुछ ना कुछ ना कुछ अन्बण चालो हो जाती है हर एक को लगता है कि वो शादी के पहले जाए शादी के बाद में जो था बैसा Catalunya не रहा मेरा पति वैसा नहीं है मेरी पत्नी वैसी नहीं है पत्ति को लगता है कि मैं घर जाने के बाद में उसने मेरा मांसनमान करना चाहिए आदर करना चाहिए उसने मेरा को सब रेडिमेड देना चाहिए क्योंकि मैं बहार कमाता हूं बहार जाता हूं सब तान तनाव लेता हूं औ कहीं कहीं तो तनाव मतलब इतने छोड़ी बात के ऊपर रहता है कि तीसरे आदमी को ऐसा लगता है कि यह तनाव है क्यों मतलब इतना जखड़ा करते क्यों है समझ में नहीं आता है इतना इतनी छोड़ी बात रहती है उसके ऊपर तनाव रहता है शादी के बात में अपेक्ष अच्छा है मेरे पती ने समझ के लेना चीए अच्कल तो सोशल मेडिया फेस्बूक है वाट सैप है इतना आउपुट आ रहा है मतलब दिमाग में इतना जा रहा है अंदर इंपुट इतना जा रहा है लोग उसमें बीजिये बहुत ही उसका इंपुट आते जा रहा है ऌरए को सब्सक्राइब हाँ यहें बहुत हद्या रहा है युए अद्हुट और यहां से इगानी ऑप दूर हो हुछ लोग में दूट दूर हुह उप पत्नाम और तक में टूट इमारwood स हपस्ति फिर एक तो तक चले जाता है और नहीं तो फिर बिच्छों के लिए एक छट के नीचे लोग मेंटलि डाइवर करके रह रहरे कि मेंटल Cruiser हो चुका है वे बछेखों के लिए साथ में रहरे हैं ऐसा भी होता है शादी खुशी की लिखी जाती है, मगर शादी के बाद में दुख जादा मिलना शुरू होता है, क्योंकि अपेक्षाय जादा है, बहुँ जादा अपेक्षाय है, डिमांडिंग जादा है, और होता जाए कि समझो लड़की पढ़ी लिखिये है, पत्नी पढ़ी लिखिये है और वो पड़ी लिखी लड़की यदी शादी करके यहां गई है तो उसको ऐसा लगता है कि अपना expression नहीं हो रहा है अपने को दबाया जा रहा है मतलब suppressed हो गई हूँ मेरा तो talent है उसकी किम्मत नहीं हो रही है मुझे तो कुछ करने नहीं मिल रहा है मैं तो घर-घर में वैड में नहीं हो जाए पती की तुलना अपने पता जी के साथ में करती है उसको उसके पिता जी अपने पती के रूप में देखते मतलब से को पराब्लम आते रहते है कि मा मेरी ऐसी थी माए सीचि और वो सास ऐसी होना चीग सांस जो है वो अपनी बहु की तुलना अपने बेटी के साथ में करती है कि मेरी बेटी ऐसी है बहु ऐसी होना जी और पती है तो पती अपनी तुलना अपनी पत्नी की तुलना अपनी मा के साथ में करते रहता है हर सब्सक्राइब कंपेरिजन चलू रहता है और वो कंपेरिजल में आप एक्षाब पूरी होती नहीं है और फिर जंजट छोड़ी बात के ऊपर तुलना करते वक्त मतलब प्रॉब्लम आते रहते हैं और इसमें करना क्या है इसमें बताया कि शादी करते हैं लोग खुशी के लिए करते हैं अपना बहुंश आगे बढ़ अपने अपने काम में इतने विज्य हो जाते कि एक दूस्रे को पूशने इंतक समय नहीं नहीं मीलता स्पेशला में ऱगे बड़ेश हर नहीं हम लोगरेक्रों में दोनों भी एधी काम करते रहें और दोनों भी काम को जा रहे बाहर, घर के बाहर, दोनों भी 7 बजे, 8 बजे घर के बाहर जा रहे, रात को 8-9 बजे, 10 बजे वापस आ रहे, तो दोनों की मुलाकत सिर्फ रात को हो जाती है, बेड़ के उपर, और फिर वो भी रिस्ता धिरे-दिरे कम हो जाता है, physical relationship कम हो जात तक जाते है, बहुत tension है, काम का tension है, और वो भी वहां से भी एक जुसे से हट जाते है, एक अभी मेरे बास में विख्ती आया था, वो पुना का है, और बड़े company में काम कर रहा ह। दोनों भी मियादी बी काम कर रहे, पती पतनी काम कर रहे, दो साल का लड़का है, और उसको careậे पर करके हवाले करना परता है, क्वेंके दोनों भी कामदी है, अचलिए दोनों को तनावा रहा है, दोनों को guilt feeling हो रहा है, और फिर उसके ओपर दुनों का जगडा जलुए पती बोलता है पतनी को कि तू अभी सर्विस मत कर घर में रहे बच्चों को हम लोगों के हावाले करते है तो बच्चे को अपन पालिंग पोशन करेंगे बच्चे का केर डेकर के पास में क्यों रखना है तो बदे नहीं मेरा करियर है मुझे तो करियर करना ही है बच्चे के लिए मैं कैसा जैसा मेरा बच्चा तुम्हारा भी बच्चा है तुम भी फिर घर पे बैटो मैं काम करते हूँ आप घर पे बैटो बना ऐसा जगडा है और उसके अबच्चों के उपर हो रहा है, बच्चे माबाब का चगड़ा देखि रहे हैं, और उसमें फिर tension इले आरहा है, तो tension के लिए फिर कोई drink लेना, beer लेना, और फिर beer लेते लेते हैं, और हाइड ड्रींस के ऊपर भी चले जाना, और सुब ऐसे नहीं के पती जाता है, पतनी भी लिए लेना चालो कर देते हैं इसमो के वा कि है और फिर उसके वज़ए से जो प्रॉब्लम आते हुब आते ही Central because ह sind जह यहां कॉंस्रीग के लोग अियों को कॉंसिलिंग में साथ में बिठाके सेशन करता हूं यहां आते हैं तो उनको साथ में बैणavे करता हूं या पिर बाहर से ज़ये बाहर, दूर से है तो उनको fone के उपर मैं counseling करते रहता हूं phone के उपर हम conference call करते है या फिर direct one to one फोन होता है और उसमें फिर हम counseling करते है उसमें एक ही बात हम बताते हैं कि भई एक दूसरे को समझ के लो हम लिसन नहीं करते हैं सुनते नहीं एक दूसरे को अपनी ही लगाते हैं मेरी आवास सुनो हर दक्ति बोलता है कि मेरी आवास सुनो मैं जैसा बोलता हूं ऐसा करो और हर एक व्यक्ति, मतलब पती या पत्नी एक दूसरे को डॉमिनेट करने लगता है एक दूसरे को गलत ठहरने लगता है तो गलत ठहराना, डॉमिनेट करना, एक दूसरे के बारे में शिकायत करना एक दूसरे की गलतिया निकालना और जगरते रहना इसके बदले एक दुसरे को समझ लेना और जैसा है पत्ती जैसा है वैसा है या पत्नी जैसी है वैसी उसका स्विकार करना उसके सब गुन और दुरून के साथ है क्योंकि परफेक्ट पत्नी है परफेक्ट पत्ती मिलने वाल है नहीं उसमें कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ तो हो गई लोग डाइवर्स लेते हैं और फिर दुसरी शादी करते है दुसरी शादी करने के बाद में मालूम परता है कि अभी दुसरी पत्नी जो आई उसमें अलग दुरगुन है बहले ही पहले पत्नी के नहीं है मगर भी उसके अलग दुरुगुन है लगता है कि पहली पत्नी अच्छी थी और उसके दुरुगुन चलते थे या वैसे ही पत्नी कहाता है कि पहला पत्नी अच्छा था उसमें जो दुर्गुन थे वो भी दुसरे पती में नहीं है मगर भी दुसरे पती में दुसरी दुर्गुन है जो अपने को नहीं है चाहिए तो डाइवरस लेना ये उसका इलाज नहीं है या अल्लाग रहाना उसका इलाज नहीं है उसका इलाज है एक दूसरे को समझना एक दूसरे की केर करना और यह समझ के चलना है कि अपने को दो-दो कदम पीछे आना पड़ेगा हर बात के उपर तब ही शन्तिय हो सकती है एक दूसरे को समझ लेना एक दूसरे को सुनना एक दुसरे को जैसा है वैसा स्वीकार करना जैसा है वैसा है उसका स्वीकार करना गल्टिया नहीं निकालना और एक दुसरे को क्या चाहिए उसके लिए ख़ड़े रहना यरि हम करते है तो definitely रिष्टा पत्यопत्नी का उसमें कमाल का फायदा फरक दिखेगा और एक्चुली सुखी जीवन हो सकता है मैं लोगों को ये बोलता हूँ कि बैव विजुलाइजिशन करो स्वासम मोहन करो सेल्फ इपनासिस सेल्फ इपनासिस करके खुद को सूचना है दो अंतरमन को सूचना है देना और सूचना है देके विजुलाइज करो क्या क्या गलतिया कोई कर रहा है उसमें मैं क्या कर सकता हूँ और उसकी जवाबदारी लो जो भी हो रहा है घर में जो भी अंतरमन हो रही है उसकी जवाबदारी खुद में लेना उसके लिए दोश नहीं देना और जवाबदारी लेके वहां मैं क्या कर सकता हूँ मैंने क्या किया तो ये समस्या जो उसका हल हो जाएंगा ये देखना और दोनों का रिष्टा अच्छा चल रहा है उसका visualization चिंतन करना, चिंता के बदले चिंतन करेंगे तो चिंतन करना सोचना ये रिष्टा में क्या अच्छा कर सकता हूँ मेरे दोब से मैं क्या करूँ कि जिसके वज़े से रिष्टा अच्छा हो जाएंगा ये हरें नहीं देखना ये दि करते रहे तो वag on अभी मेरे वाइन और टा उनका उसके मा और पिता जी ऐसे घठ में तीन बेड़े वे वो बहर से आई और वो त्यन्ों बाते कर रहे थे उसको लगा कि मेरे बारे में बात कर रहे है मेरे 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 मेर कुछ भी जगड़ा हो गया पती पतनी का तभी कम्यूनिकेशन बंद करने का नहीं है समवात बंद करने का नहीं है मैं हर दम बोलता हूं कि A B C A B C मतलब Always Be In Communication हर दम कम्यूनिकेशन में रहना है कितना भी घुस्ता आ गया तो बात करना पहले बंद कर दालते बात नहीं करते बात नहीं किया तो फिर दरी जो है गैप जो ज़्यादा पढ़ते जाती तो कितना भी कितना भी घुस्ता आया कितना भी खगड़ा हुआ तो पहला जो करना है पहला पॉइंट हुश्त पॉइंट कि भात चलू रखने का है क्योंकि बात बंद चलू से कुलमद कम हो कि आपक्षान को बोलने की है और जैसा है वैसा उसका स्विकार करना यह दिए बात करेंगे तो दोनों एक दुसरे को समझ के लेंगे तो भयवाइक जीवन जो है बहुत खुशी करेंगा आपके संपर्ग में आने वाले काफी सारे कपल्स होंगे कि जिनका आपस में कुछ ना कुछ अन्बन हो रहा है उनको जरूर यह वीडियो शेयर करो उनको फायदा होगा आपके फेस्बूक के ग्रूप के उपर वाटसाइब ग्रूप के उपर शेयर करो सब्सक्राइब करो थैंक्यू बेरी मच्छ